दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है कि नॉर्थ ईस्ट के टॉयलेट की क्या सच में रेमेडी नहीं हो सकती है। आज हम इसी वास्तु के विषय के बारे में बात करेंगे। बहुत बार आपने देखा होगा दोस्तों, बहुत सारे कंसल्टेंट्स ऐसा बोलते हैं कि नॉर्थ ईस्ट के टॉयलेट की कोई भी रेमेडी नहीं होती, इसको तोड़ना ही इसकी रेमेडी है। जबकि ऐसा नहीं होता दोस्तों, मैं आपको बता दूं, हर चीज़ की वास्तु में रेमेडी है। और सबसे पहली बात तो यह है दोस्तों कि जिस टाइम वास्तु लिखा गया था उस टाइम घर में टॉयलेट्स होते ही नहीं थे। तो इस चीज़ को कहने वाले, इस चीज़ को बनाने वाले या इस चीज़ को बताने वाले कि नॉर्थ ईस्ट में अगर टॉयलेट है तो उसकी रेमेडी ही नहीं है, तो वो गलत है। वो ये गलत वहम फैला रहे हैं दुनिया में, क्योंकि जिस टाइम लिखा गया था वास्तु उस टाइम तो घर में टॉयलेट्स होते ही नहीं थे। तो ये कहाँ से आ गया कि नॉर्थ ईस्ट में अगर टॉयलेट होगा तो उसकी रेमेडी ही नहीं होगी। तो दोस्तों ऐसा नहीं है। वास्तु की पूरी जो साइंस है दोस्तों वो एनर्जी बैलेंसिंग पे वर्क करती है। और अगर आपके भी घर के नॉर्थ ईस्ट में टॉयलेट बना हुआ है और अगर आप उसको प्रॉपरली रेक्टिफाई करते हैं, प्रॉपरली उसकी रेमेडीज़ करते हैं, तो 80% तक, मैक्सिमम 80% तक उस डिफेक्ट की रेक्टिफिकेशन होती है। वो डिफेक्ट 80% तक ठीक होता है। तो इस बात से तो डरना छोड़ दीजिए कि नॉर्थ ईस्ट के टॉयलेट की रेमेडी नहीं होती, ऐसा नहीं है। जिस टाइम वास्तु लिखा गया था उस टाइम नॉर्थ, उस टाइम घर में टॉयलेट नहीं होते थे। अब वास्तु वाले कहते हैं नॉर्थ ईस्ट में टॉयलेट की रेमेडी नहीं होती, ये किसने कहा? तो ये तो आप सोचना छोड़ दीजिए दोस्तों कि नॉर्थ ईस्ट के टॉयलेट की रेमेडी नहीं होती। रेमेडी होती है, बिल्कुल होती है, सिर्फ आपको उसकी टॉयलेट की नेगेटिविटी को कम करना है, क्योंकि टॉयलेट की नेगेटिविटी ख़त्म नहीं हो सकती क्योंकि वहाँ टॉयलेट बना हुआ है, बट हम उसकी नेगेटिविटी को वहीं पे ही ख़त्म कर सकते हैं कि हम उसको घर में आने ही ना दें। इस रेमेडीज़ पे एक मेरी वीडियो बनी हुई है, उसमें आप रेमेडीज़ भी देख सकते हैं कि नॉर्थ ईस्ट में अगर आपके घर का टॉयलेट बना हुआ है तो उसकी आपको रेमेडीज़ क्या करनी है। इसमें एक और फैक्टर आता है दोस्तों, अर्थ वाइब्रेशंस का। दोस्तों अगर किसी भी जगह की अर्थ वाइब्रेशंस 11,000 है और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स उस जगह की लेस देन 30 है, तो सिंगल टॉयलेट की रेमेडी वर्क करेगी वहाँ पे। नॉर्थ ईस्ट में आपका टॉयलेट अगर बना हुआ है और आपके घर की अर्थ वाइब्रेशंस जो है आपके घर में वो 11,000 से ऊपर है या 11,000 है और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स आपके घर की लेस देन 30 है, तो सिंगल रेमेडी, और सिंगल रेमेडी भी क्या है दोस्तों, कोई आपको महंगी रेमेडी नहीं करनी, कोई आपको पैसा नहीं खर्च करना, सिंगल रेमेडी करनी है। एक स्पाइडर या स्नेक प्लांट आपको मार्केट से लेके अपने टॉयलेट में लगा देना है।
हो गई नॉर्थ ईस्ट के टॉयलेट की रेमेडी। अगर अर्थ वाइब्रेशन और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जो मैंने बताई हैं उस रेंज में है, और अगर उससे कम होती हैं तो दो रेमेडी आपको करनी है कि आपने एक तो प्लांट रख लिया, दूसरी रेमेडी आपने सी सॉल्ट रख लिया, समुद्री नमक जिसको बोलते हैं। ट्रांसपेरेंट ग्लास बाउल में रखिए, महीने महीने हर महीने उसको चेंज करते रहिए। हो गई रेमेडी दोस्तों। छोटी छोटी रेमेडीज से आप वास्तु की एनर्जीज को बैलेंस कर सकते हैं। किसी भी वहम में पड़ने की ज़रूरत नहीं है आपको दोस्तों कि नॉर्थ ईस्ट का तो टॉयलेट है जी तोड़ना पड़ेगा या फिर ये दो लाख रुपए की रेमेडीज़ करनी पड़ेंगी। ऐसा नहीं करना दोस्तों। नॉर्थ ईस्ट के टॉयलेट की अगर घर की वाइब्रेशंस अच्छी हैं तो एक दो रेमेडी में ही काम हो जाता है। ख़राब भी है तो एक आध रेमेडी और मैक्सिमम आपको यूज़ करनी पड़ेगी, उसके अलावा कुछ नहीं करना। धन्यवाद दोस्तों। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।